नमस्कार दोस्तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले है SMHS टेबलेट्स के बारे में अगर इसके उपर यूज किये जाने इंग्रेडियन्स के बारे में बात कर दोस्तो एसिकलोग फिनेक, पेरसिटेमल एंड सरेटियो पेप्टिडेस उपियोग किये गए है दोस्तो लूपिन लिमिटेट कमपनी दोवारा इस SMHS टेबलेट्स को मैनेफेक्चरिंग किये जाते है अगर इसके मार्केट प्रैस के बारे में बात कर दोस्तो 10 टेबलेट्स की एक स्ट्रिप आती है जिसकी MRP 105 रुपे के अंदर किसी भी केमिस्ट और मेडिकल शॉप में आप आसानी से पर्चेस कर पाएंगे अभी बात कर लेते हैं इसके यूजेस के बारे में कौन-कौन सा कंडिशनों में आप इस SMHS टेबलेट्स को उप्योग कर पाएंगे जैसे कि दोस्तों ये एक पेन किलर टेबलेट से बॉड़ी के अंदर किसी भी पेन में आप इस SMHS टेबलेट्स को उप्योग कर पाएंगे जैसे जॉइन पेन, मसल पेन, बैक पेन, टीथ पेन और दोस्तों फीबर में भी इस SMHS टेबलेट्स के यूज किये जाते हैं अगर इसके डोसेच के बारे में बात पर तो दोस्तों एक एडल बैक्ती, सुबा एक गोली, तता शाम एक गोली दिन में दो बार ले पाएंगे और दोस्तों इस टेबलेट को आप खाली पेट कंज्यूम ना करें अभी बात कर लेते हैं side effects के बारे में यदि आप इस SMHS टेबलेट्स को लेते हैं क्या क्या आपको side effects देखने को मिल सकते हैं तो दोस्तों इसके तो जातार side effects नहीं हैं लेकिन किसे-किसी बैक्तिको side effects देखने को मिल जाती है जैसे nausea, vomiting, dust यदि इन में से किसी भी तरीके का side effects आपको इस SMHS टेबलेट्स को लेने का बाद देखने को मिलती है इस टेबलेट को आप लेना तुरन बन कर दे और आपके नजदी के किसी डॉक्टर से परामार्स करे अभी बात कर लेते हैं प्रेकूशन के बारे में कौन-कौन सा बातों को ध्यान में रखते हुए आपको इस SMHS टेबलेट्स को लेना है लेते समय इसके experience चेक कर ले, overdose इसे उप्योग ना करे और दोस्तों pregnancy lady और breastfeeding mother को भी इस SMHS टेबलेट्स को नहीं लेना है उमिद करता हूँ आपको SMHS टेबलेट्स के बारे में संपुन्न जानकरी मिल गई होगी आपके साथ मिलते हैं नेक्स्ट मियोरिक न्यू मेडिसिन से रिलेटेड वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई और टेक कियार